मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गरुड़ध्वज मंगलम पुंडरीकाक्ष मंगलाय तनो हरि। प्रिय दर्शकों, हमारे Shriman Narayan ज्योतिष स्थान में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कन्या राशि वालों के लिए कैसा रहेगा मई दो हज़ार बीस का यह महीना। प्रिय दर्शकों, हम आशा करते हैं कि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर नहीं किया है तो इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको लाभ हो। कोई भी हमारे चैनल पर वीडियो डाली जाए आपके पास सीधा पहुंचे, आपको लाभ हो। आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि आपके इष्ट मित्र दोस्तों तक यह सबको इसकी सफलता और लाभ प्राप्त होना चाहिए। हम आपको बताते हैं कि इस महीने में कौन सा व्रत और त्यौहार रहेगा। इस महीने में एक मई को ही श्री बंगलामुखी जयंती रहेगी और तीन मई को श्री मोहिनी एकादशी का व्रत रहेगा। भगवान विष्णु का व्रत इत्यादि करना चाहिए, इसमें हर मनोकामना पूरी होती है। सात मई को बुद्ध पूर्णिमा रहेगा, जो भगवान सत्यनारायण की पूजा और चंद्रमा को अर्घ देने का बहुत बड़ा महत्व बताया गया है। अट्ठारह मई को अचला एकादशी रहेगा, इस दिन भी भगवान विष्णु की पूजा करनी चाहिए। और बाईस मई को अमावस्या रहेगा, जिसके पत्री में पितृ दोष हो उसको इस दिन त्रिपिंडी श्राद्ध, नारायण बलि इत्यादि करा करके इस कष्ट को दूर करना चाहिए। हम आपको बताते हैं कि कन्या राशि वालों के लिए कैसा रहेगा ऑल ओवर या पूरा महीना। कन्या राशि का मालिक बुध भाग्य स्थान में आपके विराजमान हैं, जो आपकी मनोकामना पूरी होगी। आपके ऊपर शनि की ढैया भी उतर चुकी है, इसलिए आपके रुके हुए कार्यों में सफलता मिलेगा, भाग्योदय होगा, धर्म कर्म करने का आपको समय मिलेगा और आपको स्त्री वर्ग से भी लाभ हो सकता है। अगर आप विदेश यात्राएं कोई बना रहे हैं तो आपका समय, यह समय आपके लिए बहुत अच्छा उचित समय रहेगा, आप इसमें जा सकते हैं। आप कोई परीक्षा इत्यादि अगर दे रहे हैं तो ये भी समय आपके लिए बहुत अच्छा होगा। इस समय धन एकत्र हो सकता है, आपके पास धन इकट्ठा हो सकता है। माता को शारीरिक पीड़ा हो सकती है, आपको हृदय संबंधी, आपको धूम्रपान, मांस मदिरा से भी आपको बचना चाहिए, नहीं खाना चाहिए। आपके माता या पिता को शारीरिक पीड़ा हो सकती है। आपके भी थोड़ा सा पेट में दिक्कत आ सकती है। बाकी यह महीना आपके लिए बहुत ही अच्छा जाएगा। आपका ऑल ओवर या पूरा हर क्षेत्र से सफलता मिलेगी। संतान अगर आपकी कोई परीक्षा दे रही है तो उन्नति होगी। आप कोई अगर परीक्षा दे रहे हैं तो उसमें सफलता मिलेगा। मंगल की आठवीं दृष्टि आपके लग्न पर होने से थोड़ी सी चिड़चिड़ापन और क्रोध से आपको बचना चाहिए। राहु की पांचवी दृष्टि आपके धन पर होने से थोड़ी सी कुटुंब में अनबन संभावना या धन देते समय किसी को आप थोड़ी सी सावधानी बरतें, नहीं धन थोड़ा सा आपके रुकावटें या डूबने का भी डर बन सकता है। आपके भाइयों की भी भाग दौड़ हो सकती है या भाइयों की कोई सफलता मिलने का पूरा पूरा योग दे रहा है। प्रिय दर्शकों, आपको अधिक जानकारी के लिए हमारे चैनल पर दिए हुए नंबर से संपर्क कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे जानकारी ले सकते हैं या फ़ोन करके कुछ भी जानकारी लेनी हो आप कर सकते हैं। प्रिय दर्शकों, हमारे चैनल पर फ़ोन करके आप जानकारी ले सकते हैं। अब हम आपको बताते हैं ऑल ओवर आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। इस महीने ऑल ओवर आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, बस माता पिता को कष्ट होगा, थोड़ा सा पेट का और रक्त से संबंधी आपको ध्यान रखना चाहिए। इस महीने हम आपको बताते हैं व्यापार नौकरी कैसी रहेगी। इस महीने व्यापार नौकरी सफलता तो बहुत अच्छी लगेगी, लेकिन बाधाएं, रोड़ा, दिक्कत, नौकरी में परेशानी, टेंशन आपको बन सकता है। अब हम आपको बताते हैं दाम्पत्य और प्रेम कैसा रहेगा आपका। इस महीने दाम्पत्य प्रेम बहुत अच्छा रहेगा, मन सफलता मिलेगी। अगर विवाह इत्यादि में दिक्कत आ रही है तो इस महीने इस महीने होने के योग बन रहे हैं। प्रेम कहीं चल रहा है तो आपको लाभ होगा। अब हम आपको बताते हैं यह महीना आय और व्यय कैसा रहेगा। इस महीने में खर्च की अधिकता, आमदनी अधिक रहेगी, आमदनी आपका अच्छा रहेगा और बैंक बैलेंस भी आप बना सकते हैं। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय Shriman Narayan.
भूमि, भवन, वाहन, धन, संपत्ति, शादी, व्यापार एवं संतान आदि से संबंधित समस्याओं से हैं परेशान और चाहते हैं उनका संपूर्ण निदान, तो आचार्य पंडित अवधेश द्विवेदी से तुरंत संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र हैं आठ पाँच एक शून्य नौ नौ सात आठ एक शून्य। हमारा ईमेल आईडी है Shriman Narayan Jyotish Sansthan at the rate Gmail dot com. हमारे यहाँ वैदिक ब्राह्मणों के द्वारा सभी प्रकार के पूजा पाठ, कर्मकांड, यज्ञ अनुष्ठान, विवाह, गृह प्रवेश, काल सर्प दोष व नवग्रहों की पूजा आदि कराई जाती है। हमारे यहाँ सभी प्रकार के यंत्र, राशि रत्न कवच, जन्मपत्री एवं रुद्राक्ष सिद्ध किए जाते हैं। व्यापार में रुकावट, गृह क्लेश, आर्थिक समस्या इत्यादि का समाधान किया जाता है।